drishyam 2. जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं drishyam 2 के चौथे दिन के Box Office Collection के बारे में, क्योंकि दोस्तों आपको भी पता है, मतलब मैं अभी तो first day second day third day बना ही रहे, बट अभी वीकेंड के डेज थे, फ्राइडे सैटरडे संडे, चलो इस दिन तो Box Office Collection अच्छा करना ही था, बट यह फिल्म भाई नहीं रुकने वाली है, यह मंडे को भी यार गजब का कलेक्शन किया। तो चलिए जानते हैं मंडे को इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया है और कहाँ इसका अब लग रहा है कितना कलेक्शन के आसपास पहुंच गई है, क्योंकि अब ये सुपर डुपर हिट होने वाली है फिल्म। तो चलिए बताते हैं आपको कि कितना इस फिल्म ने कलेक्शन किया। और दोस्तों बट अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए और comment में ज़रूर मेंशन करिएगा कि आपने ये फिल्म देखी है कि नहीं देखी, और नहीं देखी है तो किसका इंतजार कर रहे हो यार ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आने का। चलो उसके लिए भी वीडियो बना देंगे, बट अगर चांस है आपके पास तो प्लीज़ इसको सिनेमा में जाके देख के आइए, मज़ा आने वाला है थिएटर में आपको। बाकी बताते हैं आपको, चलिए इसके Box Office Collection के बारे में। तो चलिए रिवाइंड कर लेते हैं, पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन कितना कलेक्शन किया। तो दोस्तों पहले दिन का जो कलेक्शन था वह था 15.38 करोड़ रुपीज़, जो कि एक अच्छी ओपनिंग मानी गई। दूसरे दिन का जो कलेक्शन था वह था 27.17 करोड़ रुपए, यह भी एक अच्छा कलेक्शन था। तीसरे दिन का जो कलेक्शन था वह था twenty seven point two seven, twenty seven point one seven crore रुपए। सॉरी, सेकेंड डे का जो कलेक्शन था वो twenty one point four three eight crore rupees था। थर्ड डे का कलेक्शन हमने बताया आपको 27.17 करोड़। और जो अब चौथे दिन का कलेक्शन आ रहा है कि मंडे का जो कलेक्शन निकल के आ रहा है वह कलेक्शन है 11.87 करोड़। आप मान सकते हैं कि 12 करोड़ रुपए इस फिल्म ने मंडे के दिन कमाया है। तो आप खुद सोचिए कि भैया यह फिल्म अच्छी खासी परफॉर्म कर रही है और मेरे को लगता है अगले दिन भी देखना 10 करोड़ के आसपास का कलेक्शन करेगी। फिर उसके बाद कुछ दिन बाद फिर फ्राइडे सैटरडे संडे आ जाएगा, उस दिन फिर पंद्रह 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 करोड़, तो भाई ये 150 करोड़ का आंकड़ा आराम से टच करने वाली है। अब आपको क्या लगता है कि यह फिल्म 150 करोड़ का आंकड़ा टच कर पाएगी? महज 90 करोड़ के बजट में तो बनी है फिल्म है, मतलब तो ये गारंटी है कि यार अभी अगर हम टोटल करें तो 4 दिन का जो कलेक्शन है इसका seventy six point, seventy six point zero one crore रुपए हो चुका है। मतलब कि लगभग मैं कह दूं और जो दूर है ये 14 करोड़ रुपए और दूर है, 2 दिन में 14 करोड़ वसूल लेगी और उसके बाद ये कमाएगी अपनी प्रॉफिट, और उसके बाद ओटीटी डील वगैरह तो होनी ही होनी है। मतलब आप सोचिए ये प्रॉफिट में फिल्म चल रही है, मतलब सुपर डुपर हिट तो होने ही वाली है। अब आप बताइए आपको क्या लगता है कि यह film total life time collection कितना करने वाली है। और drishyam 3 भी बहुत जल्द हमें अपडेट देखने के लिए मिलेगा, उसकी भी अपडेट आपको इसी चैनल पे मिल जाएगी। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कर दीजिए प्रेस, वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा, comment में ज़रूर मेंशन करिएगा आपको कैसी लगी drishyam 2। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।